इसके बारे में और जानने के लिए डिस्रिप्शन में लिंक है उसमें डिटेल्स में समझाया है हमने आप उसको भी चेक कर सकते हैं अगर आप चानल पर नहीं आए हैं तो डू लाइक शेयर और सब्सक्राइब नेक्स चेन आयर सीटीसी यूटूब चानल लेट स्टार्ट दी वीडियो पहले बात करते हैं यह कनेक्टिंग जर्नी क्या होती है मान लीजी आप किसी एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक यात्रा करते हैं आपकी ट्रेन वहां तक हैं इसके आगे भी आपको यात्रा करनी है उसके लिए आपको दूसरी ट्रेन बुक करनी पड़ती है और ऐसे में होता क्या है कि पहली ट्रेन लेट हो जाती है किसी कारण से तो आपकी जो दूसरी ट्रेने वह चूट जाती है अगर आपने पहले से ही टिकेट ली होती है रिजर्वेशिन किया होता है आपकी जो बुकिंग है वो कैंसल भी नहीं कर पाते हैं ऐसे में आपका जो पैसा है वह भी वेस्ट हो जाता है पही बार ऐसे देखने को मिला है इसी को देखते हुए IRCTC ने ये Connecting Journey option जारी किया है इसके तहट आप दो PNR को एक साथ लिंक कर सकते हैं इससे पायदा क्या होगा कि अगर आपकी दूसरी ट्रेंड चूट जाती है किसी कारण से आपका जो पैसा है वरिफंड कर दिया जाएगा यानि कि आपकी दूसरी ट्रेंड का पैसा है वो आपको पूरा का पूरा वापस मिल जाएगा आईए आप बात करतें Connecting Journey Rules के बारे में परस्ट है आप सिर्फ कंफर्म दो टिकेट के PNR को ही Connect कर सकतें नेक्स्ट है अगर दो टिक्टे आपकी IRCity से बुख की हुई है तो ऐसे में ज़रूरी है दोनों टिकेट एक ही यूजर आइडी से बुख होना चाहिए तब ही दोनों टिकेट आपस में लिंक हो पाएंगे और अगर रिजर्वेशन काउंटर से टिकेट बुख कराया है और एक IRCity से एक टिकेट है तो दोनों को भी आपस में लिंक कर सकते हैं लेकिन यहां ज़रूरी है पैसेंजर की डिटेल सब कुछ सेम होना चाहिए नाम, एज, जेंडर, मुबाइल नंबर सब कुछ सेम होना चाहिए यहां कोई भी क्लास का किसी भी क्लास के साथ लिंक करा सकते हैं जिसे कि अगर आपने फर्स्ट ट्रेंग कर टिकेट श्लिपल ट्लास में बुक किया है और सेकेंड का एसी में है तो आप इसको भी लिंक करा सकते हैं नेक्स्ट यहां सिर्फ जर्णर लेडिज दिव्यान कोटे में ही काम करेगा काम नहीं करेगा नेक्सट लेंक्स करें नंत जर्णर सबसेंज़ार चाइब करें वॐडियो अगर आपको विडियोग पसंद आई है तो इसे लाइक करें अनुप्सक्राइब करें। थाध्ते पर गार्फट इसे दिडियों